जिन जिन घरों में आज भी ये सब चीज़ें खाई जाती हैं, जैसे गोंद के लड्डू, मेथी के लड्डू, खजूर पाक, मेवे के लड्डू, khaskhaskahalwa, जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, वे लोग आज की जनरेशन की अपेक्षा शारीरिक और मानसिक रूप से काफ़ी मजबूत होते थे। उन्हें तुरंत सर्दी, खांसी, बुखार, सिर दर्द आदि नहीं होता था और ना ही जोड़ों का दर्द समय से पहले होता था और ना ही जल्दी जल्दी ये डॉक्टर के पास लंबे इलाज के लिए जाते थे। इसका उदाहरण हमारी परदादी दादी नानी है, जो आज के समय के हिसाब से काफ़ी उम्रदराज है, साथ ही सेहतमंद और तंदुरुस्त भी हैं। तो ऐसी एक इम्यूनिटी बूस्टर रेसिपी शेयर कर रही हूँ बहुत आसान तरीके से। क्या आपने ये हलवा कभी ट्राई किया है? आँखों के लिए, सिर दर्द के लिए, याददाश्त के लिए इम्यूनिटी बूस्ट करने में बहुत ही लाभदायक हलवा है ये फ्रेंड्स। तो चलिए इस हेल्दी और टेस्टी हलवा को बनाते हैं और बनाकर जरूर खाएं फ्रेंड्स। और पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये पोस्ता दाना है यानी पॉपी सीड्स है, इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत है फ्रेंड्स। तो हमने इसे धोकर दो तीन घंटे के लिए भिगो दिया था। अब मिक्सर जार में इसे छान कर डाल देंगे और इसे पीस लेते हैं। ज़रूरत पड़ी तो बहुत थोड़ा पानी डालेंगे फ्रेंड्स। इसे महीन पीस लें। मैं बहुत ही हल्का दरदरा टेक्सचर रखती हूँ, जिससे हलवा बनने के बाद खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। ये पीस चुका है। अब कढ़ाई में हम घी गर्म करेंगे। जब घी गर्म हो जाए तो फ्लेम को लो कर देंगे और पीसे हुए पोस्ता को हम डाल देंगे। क्वांटिटी की बात करें तो फ्रेंड्स, जैसे हम आटा का हलवा तैयार करते हैं, जितना आटा होता है लगभग उतना ही घी होता है, उसी तरह इसमें भी वही रेशो इस्तेमाल करना है। अब फ्लेम को लो और मीडियम के बीच में रखते हुए इसे अच्छी तरह भुनेंगे फ्रेंड्स। घबराइएगा मत, क्योंकि इसे भुनने में थोड़ा समय लगता है। और इसे कुछ कुछ सेकंड के बाद चलाते रहिएगा फ्रेंड्स, वरना नीचे कढ़ाई में लग जाएंगे। देखिए भूनते भूनते कलर चेंज होने लगा है फ्रेंड्स, लेकिन अभी इसका कच्चापन खत्म नहीं हुआ है। थोड़ा और भुनने के बाद देखिए फ्रेंड्स, एकदम कलर चेंज हो गया, कच्चापन भी खत्म हो गया, अच्छी खुशबू आ रही है। अब स्वाद अनुसार चीनी डाल देंगे और साथ ही पानी डाल देंगे। इस समय फ्लेम को मीडियम टू हाई कर लीजिएगा फ्रेंड्स। आप चाहे तो दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दूध डालने से आप ज़्यादा दिन बाहर नहीं रख सकते हैं। पानी डालने से फ्रिज के बाहर आप आराम से एक सप्ताह चला सकते हैं। अब इसे हमें अच्छी तरह पकाना है। देखिए इस स्टेज में बहुत ही बबल उठ रहे हैं फ्रेंड, तो इस समय सावधानी रखें वरना जलने की संभावना रहती है। जब पानी पूरा सूख जाए और आसपास घी नजर आए तो यानी ये अच्छी तरह कुक हो चुके हैं। अब गैस की फ्लेम को बंद कर दें और थोड़ा ठंडा होने पर ड्राई फ्रूट से डेकोरेट करके इसे सर्व करें। बिना सीजन के भी इसे कभी-कभी आप बनाकर खा सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन खासतौर पर सर्दियों पे इसे ज़रूर बनाकर खाएं और उम्र से पहले होने वाली बीमारी को दूर भगाएं।